In this tutorial I will show you how to speed up Windows 10। तो Windows 10 की स्पीड को हम किस तरह इन्हांस कर सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं या विंडो को स्पीड अप कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। सबसे पहले हमने स्टार्ट के बटन पर राइट क्लिक करना है और रन कमांड पर अप्लाई करना है। यहाँ पर हमने टाइप करना है रेज एडिट और ओके के बटन पर अप्लाई करना है। जैसे ही हम ओके के बटन पर अप्लाई करेंगे तो इसका जो इंटरफेस है या इसका जो बॉक्स है कुछ इस तरह से इल्यूमिनेट होगा। यहाँ पर हमने क्या करना है, चंद सेटिंग करनी है। सबसे पहले हमने करंट यूजर को सिलेक्ट करना है, मोर के बटन पर अप्लाई करना है। तो मोर के बटन पर जैसे ही अप्लाई करेंगे कंट्रोल पैनल को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर भी हमने मोर के बटन पर अप्लाई करना है। तो ड्रॉप डाउन लिस्ट में हमने फाइंड आउट करना है माउस। तो माउस को सिलेक्ट करने के बाद सिंपल सा वर्क है, यहाँ पर हमने सिलेक्ट करना है या फाइंड, फाइंड करना है यहाँ पर माउस सेंसिटिविटी। इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे। इस बॉक्स को हमने क्या करना है, 14 को हमने 20 सेट करना है। तो 20 स्पीड इसकी हम सेट करेंगे, सेंसिटिविटी की ओके करेंगे और इस बॉक्स को क्लोज करेंगे तो हमारे माउस की जो स्पीड है वो काफ़ी फास्ट होने वाली है, यानी कि विंडोज़ की स्पीड फास्ट होने वाली है। विंडो प्लस आई करेंगे, सिस्टम पर अप्लाई करेंगे। यहाँ पर हमने क्या करना है, लेफ्ट साइड पर फाइंड आउट करना है अबाउट, अबाउट पर क्लिक करेंगे, राइट साइड पर आएंगे। यहाँ पर हम क्या करेंगे, फाइंड करेंगे एडवांस सिस्टम सेटिंग। तो एडवांस सिस्टम सेटिंग को सिलेक्ट करने के बाद इस बॉक्स को क्लोज करेंगे। सिंपल सा वर्क है। यहाँ पर भी हमने क्या करना है, परफॉर्मेंस को सिलेक्ट करना है, सेटिंग पर क्लिक करना है। जैसे ही हम सेटिंग पर अप्लाई करेंगे तो इसका जो बॉक्स है कुछ इस तरह से हमारे पास इल्यूमिनेट होगा। यहाँ पर भी हमने सिंपल सी सेटिंग करनी है। अगर हम बॉटम में फाइंड आउट करें तो हमारे पास एनिमेट है, तो हमारे पास जितने भी एनिमेट हैं यहाँ पर हमने अनचेक करने हैं और जितने भी फेड हैं यहाँ पर हमने उनको अनचेक करना है। और इसके बाद जो शेडो है उसको भी हमने अनचेक करना है। चेक करने के बाद उसके बाद हमने क्या करना है, सिंपल सा काम करना है, अप्लाई करना है, ओके करना है। हमारे जो PC की स्पीड है वो काफ़ी फास्ट हो जाएगी। इसके बाद सिंपल सी सेटिंग है, अप्लाई करेंगे, ओके करेंगे। यहाँ पर कुछ टाइम लग सकता है। तो इसके बाद आपने क्या करना है, इसको क्लोज़ करना है। सिंपल सा काम है, ओके करें तो ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगा। विंडो प्लस आई करेंगे। यहाँ पर हमने क्या करना है, गेमिंग। तो गेमिंग के ऊपर हमने इसके बटन पर अप्लाई करना है। इसका बॉक्स कुछ इस तरह से अपीयर होगा। लेफ्ट साइड पर हमने फाइंड आउट करना है गेम बार, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, डिसेबल करेंगे और इसका जो चेक बॉक्स है इसके ऊपर हमने अनचेक करना है और गेम मोड को डिसेबल करना है। गेम मोड को डिसेबल करने के बाद सिंपल इस बॉक्स को क्लोज करना है। जैसे ही हम इसको क्लोज करेंगे इसके बाद सिंपल हमने क्या करना है, फिर कंट्रोल पैनल में आना है। कंट्रोल पैनल रन कमांड में टाइप करना है, ओके करना है और सिंपल सा बॉक्स है ये अपीयर होगा। यहाँ पर हमने क्या करना है, पावर ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद सिंपल सा काम है, अल्टीमेट परफॉर्मेंस, इसको हमने यहाँ पर सिलेक्ट करना है। PC की स्पीड काफ़ी फास्ट हो जाएगी आपके। इसको क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद हमने डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करना है। तो जैसे ही डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करेंगे हमारे पास ये लिस्ट है, इसमें हमने सिलेक्ट करना है डिस्प्ले सेटिंग, तो डिस्प्ले सेटिंग को हमने सिलेक्ट करना है। इसके बाद क्या करना है, हमने स्क्रॉल डाउन करना है। तो माउस के साथ इसको स्क्रॉल डाउन करें तो या अपने कीबोर्ड से स्क्रॉल डाउन करें और यहाँ पर हमने क्या करना है, ग्राफिक सेटिंग, इसको हमने सेलेक्ट करना है। सिंपल सी यहाँ से पर भी हमारे पास सेटिंग है ग्राफिक्स सेटिंग, तो ग्राफिक्स परफॉर्मेंस के जरिए हम अपने PC की स्पीड को इंक्रीज़ कर सकते हैं। डेस्कटॉप ऐप है, माइक्रोसॉफ्ट स्टोर है। तो सबसे पहले हम माइक्रोसॉफ्ट यानी कि जो बिल्टन ऐप है इनको हम देखते हैं। सबसे पहले सिलेक्ट ऐप, तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे पास जो लिस्ट है इसमें हमने तमाम ऐसे ऐसे एप्लीकेशन फाइंड आउट करने हैं जो हमें चाहिए, जिनकी हम परफॉर्मेंस को हाई परफॉर्मेंस पर सेट कर सकें। सिंपल सा ही फार्मूला है, सिलेक्ट करना है। यहाँ पर हम देखते हैं विंडोज़ सिक्योरिटी, इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद ऐड के बटन पर अप्लाई करेंगे और ऑप्शन में आएंगे। ऑप्शन में आने के बाद हाई परफॉर्मेंस पर इसको सेट कर देंगे तो इस एप्लीकेशन की जो स्पीड है काफ़ी फास्ट होने वाली है। इसके बाद हम desktop icon, third third party app जो जितने भी हैं, जैसे गूगल क्रोम है, ये थर्ड पार्टी है, हम ब्राउज़ करेंगे। ब्राउज़ करने के बाद सी को सिलेक्ट करेंगे, इसकी प्रोग्राम फाइल में जाएंगे तो हमने सिंपली इसकी प्रोग्राम फाइल को फाइंड आउट करना है, एग्जी फाइल को फाइंड आउट करना है, गूगल में आना है, क्रोम में आना है, यहाँ पर एप्लीकेशन है, इसको सिलेक्ट करना है, क्रोम को सिलेक्ट करना है, ऐड करना है। जैसे ही ऐड करेंगे तो यहाँ पर हमने ऑप्शन में आना है और इसकी जो परफॉर्मेंस है इसको हमने सेट करना है हाई परफॉर्मेंस पर, तो सेव करना है। सेव करने के बाद सिंपल इसको हमने क्लोज़ करना है। तो क्लोज़ करने के बाद इन तमाम एप्लीकेशंस की जो स्पीड है वो काफ़ी फास्ट होने वाली है। इसके बाद सिंपल सा काम है, सर्च में आना है, यहाँ पर हमने ट्रांसपेरेंसी टाइप करना है। ट्रांसपेरेंसी टाइप करने के बाद सिंपल ओपन के बटन पर अप्लाई करना है। ओपन करेंगे, इस बॉक्स में हमने क्या करना है, ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट, इसको हमने डिसेबल करना है। जैसे ही हम इसको डिसेबल करेंगे तो हमारे PC की जो स्पीड है वो काफ़ी फास्ट होने वाली है। तो इस सेटिंग को ज़रूर कीजिएगा। इसके बाद सिंपल सी सेटिंग है जो अभी तक आपने नहीं की है, इसको कर लीजिएगा। स्टार्ट के बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर प्रोडक्टिविटी का जो बॉक्स है जिसमें आइकन है काफ़ी सारे, इसको हमने सेलेक्ट करना है और मोर में आना है और लाइव टाइल जो हमारे पास नोटिफिकेशन है इनको हमने डिसेबल करना है। सिंपल सा मेथड है, यहाँ पर राइट क्लिक करें, मोर में आएँ और लाइव टाइल को टर्न ऑफ कर दें। इससे हम क्या होगा, हमारे इंटरनेट की स्पीड भी इंक्रीज़ हो जाएगी और हमारे PC की जो स्पीड है वो भी काफ़ी फास्ट होने वाली है। इसके बाद इन तमाम सेटिंग को करने के बाद स्टार्ट के बटन पर आना है और अपने PC को रीस्टार्ट करना है।